हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। So friends, today in this video we are going to discuss about the state wise cut off of all the states. तो जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, हम सारे स्टेट्स की cut off डिसाइड करेंगे, सारे डिस्कस करेंगे और किस स्टेट की कितनी cut off जाएगी। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि मैंने सारे स्टेट्स आप लोगों के लिए कवर किए हैं, तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको सारे स्टेट्स मिलेंगे, चाहे वो आ, कोई भी स्टेट हो इंडिया का, उन सब की सारी कैटेगरी की cut off मैं आपके सामने लेके आया हूँ। तो बिना टाइम को बर्बाद किए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों ये जैसे कि आपको पता है कि neet 2020 में जो एक्सपेक्टेड जो जितने बच्चों के मार्क्स आए हैं उस हिसाब से टोटल सीट है, तो अप्रॉक्सीमेट गवर्नमेंट कॉलेज में सीटेज हैं, जो टोटल सीट्स हैं वो है 41,390। So this is the approximation seat which I have taken for NEET 2020 in the government colleges. So अब हम स्टार्ट करते हैं cut off की। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बिहार स्टेट से। तो आपको स्क्रीन पर दिखाने के लिए मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, so you are able to see it very well. So now I think now you will be able to see it very well. So guys, starting from the state Bihar, so हम यहाँ पे बात करेंगे सबसे पहले ए I Q कोटा की बात करेंगे कि अगर आप ए I Q कोटा से round 1 की counselling में जाते हो या दूसरी counselling में जाते हो तो आपसे किस इम्पैक्ट रहेगा। तो सबसे पहले हम round 1 के बारे में जहाँ बताएंगे कितने में कितनी सीट्स का फिलअप होने की ज़रूरत है, और लगभग ये round 2 में ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो आप ये मान के चलो कि यही cut off रहेगी round 1 और round 2 की ए I Q कोटा के हिसाब से हर स्टेट के लिए। तो स्टार्टिंग फ्रॉम द बिहार आप देख सकते हो जनरल और ओबीसी की लगभग बराबर cut off रहेगी, इसलिए मैंने जनरल और ओबीसी को सेम लिया है। तो आप देख सकते हो जनरल में 2019 में cut off गई थी जनरल 10,400 के अप्रॉक्स, तो इस साल जाने वाली 8,800 से 8,900। एससी की जो cut off गई थी वो 64,800 गई थी, इस साल जाने वाली है 62,000 से 62,500। उसी प्रकार दोस्तों एसटी की cut off जाने वाली लास्ट ईयर गई थी 80,000 के अप्रॉक्स, बिहार में गई थी ए I Q कोटा से, तो इस बार जो जाएगी एसटी कैटेगरी में वो 76,000 से 77,000 के अप्रॉक्स जाने की संभावना है। तो दोस्तों ये है बिहार की एक्सपेक्टेड ए I Q की cut off for MBBS only in the government colleges. Now coming on the Maharashtra state guys, Maharashtra में जो कैटेगरी है वो अगर आप 2019 की बात करते हैं जनरल और ओबीसी की लगभग 11,150 रही थी और 2020 में जाने वाली है 9,100 से 9,200। एससी कैटेगरी की बात करें कि 2019 में जो रैंक थी वो 62,515 थी और इस बार जाने वाली है 6,000 से 6,500। तो this is six thousand, sixty thousand five hundred. So guys this is six zero sixty thousand five hundred in S C. And S T category में हम अगर बात करें दोस्तों, एस टी कैटेगरी में 79,300 थी और महाराष्ट्र में इस साल जाने वाली है 75,000 से 75,200। तो आप जो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये दिस इज़ 60,000, एक ज़ीरो और लगा लेना आप इसमें। सो 60,000 से 60,500 फॉर एस सी कैटेगरी यहाँ पे। उसी प्रकार अगर हम तमिलनाडु की बात करें दोस्तों, तो तमिलनाडु की जो cut off है 2019 और 2020 की हम कंपेयर करें तो जनरल और ओबीसी की एक्सपेक्टेड जो लास्ट ईयर cut off गई थी अराउंड वो गई थी 12,620 और इस साल जाने वाली है 10,800 से 10,900।
एससी कैटेगरी की हम बात करें तमिलनाडु स्टेट की, तो दोस्तों तमिलनाडु में जो कट ऑफ गई थी वो seventy three thousand eight hundred one गई थी और इस साल जाने वाली है sixty nine nine thousand eight hundred से सेवेंटी थाउजेंड के अप्रॉक्स जाने वाली है। एसटी कैटेगरी में अगर हम बात करें दोस्तों तो एसटी कैटेगरी में 2019 में जो कट ऑफ गई थी वो गई थी seventy seven thousand seven hundred twenty two twenty और इस साल जो एसटी कैटेगरी में दोस्तों वो कट ऑफ जाने वाली है वो अराउंड जाने वाली है सेवेंटी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड से सेवेंटी फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड। तो आप देख सकते हो कि तमिलनाडु में जो एमबीबीएस की कट ऑफ है गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए that can, that can close around ten thousand, ten thousand eight hundred to ten thousand nine hundred. So in Tamil Nadu state guys you can see that, uh, around 10,000 of a, a, all India rank M-, MBBS seat can be closed for, uh, AIQ quota. So this is the expected cut off for Tamil Nadu. उससे पहले मैंने आपको महाराष्ट्र की यहाँ पे बताई दी है कि महाराष्ट्र की expected cut off क्या रहेगी। महाराष्ट्र की 9100 से 9200 के अराउंड एमबीबीएस की सीटें बंद हो सकती है इस बार। सो जो भी कोई एनालिसिस दोस्तों मैंने आपके सामने किया है वो सारा ए आई क्यू रैंक के बेसिस पे है। Coming on the other state guys, this is for Chhattisgarh. Chhattisgarh की अगर हम बात करें दोस्तों, छत्तीसगढ़ में जनरल और ओबीसी की बात करें तो जो 2019 में कट ऑफ गई थी 11,000 गई थी, इस साल जो जाने वाली है 8,700 से 8,800 के अप्रॉक्स आएगी। एससी की 65,000 के अराउंड गई थी, इस बार जाने वाली 62,400 से 62,500। एसटी कैटेगरी की बात करें दोस्तों तो इस साल जो छत्तीसगढ़ है उसमें जो एसटी की कट ऑफ है जैसे लास्ट ईयर गई थी 80,360, तो इस साल जो कट ऑफ जा सकती है वो 77,000 से 78,000 के अप्रॉक्स जाने की संभावना है। ये है छत्तीसगढ़ की एक्सपेक्टेड ए आई क्यू कोटा की कट ऑफ। तो आप देख सकते हो छत्तीसगढ़ में जनरल और ओबीसी की कट ऑफ लास्ट ईयर 11,000 गई थी और इस साल जो कट ऑफ जा सकती है वो जा सकती है 8,700 से 8,800। अब आपके सामने दोस्तों मैं लेके आया हूँ राजस्थान की कट ऑफ। तो राजस्थान में लास्ट ईयर 2019 में जनरल में जो कट ऑफ गई थी ए आई क्यू कोटा से, आ, तो उसमें जो 15% कोटा होता है उसमें गई थी 7,667 गई थी और इस साल जो जाने की संभावना है 5,800 से 5,900 जाने की संभावना है। एससी कैटेगरी में जो कट ऑफ गई थी वो 49,981 थी, तो इस बार जाने की संभावना 47,100 से 47,200। एसटी कैटेगरी की हम बात करें, एसटी कैटेगरी में लास्ट ईयर जो कट ऑफ गई थी 57,800 से गई थी, इस साल जो जाने की संभावना है वो 54,000 से 55,000। तो ये राज-, राजस्थान स्टेट की जो ए आई क्यू कोटा की कट ऑफ है 15% जो रिजर्वेशन है उसकी expected cut off मैंने आपके सामने स्क्रीन पे रखी है। So this can be the expected cut off for Rajasthan state guys. Now coming on the other state Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में जनरल और ओबीसी की 2019 में कट ऑफ गई थी 77,000, इस साल जाने की संभावना है 5,400 से 5,500। एससी कैटेगरी की हम बात करें तो 54,560 गई थी 2019 में हिमाचल प्रदेश से। इस साल जो कट ऑफ जाने की संभावना है वो है 49,000 से 51,000 के अप्रॉक्स जाने वाली है। फिर एसटी कैटेगरी की दोस्तों हम बात करें तो एसटी कैटेगरी में 2019 में जो कट ऑफ गई थी वो 76,845 गई थी। इस साल जो जाने की संभावना है वो 74,000 से 75,100 के अप्रॉक्स है। ये है हिमाचल प्रदेश की। असम की बात करें दोस्तों, असम की आपके सामने cut off जनरल और ओबीसी की तो नाइनटीन में जो cut off हुई थी जनरल की वो गई थी बारह हज़ार तीन सौ पचानवे, इस साल जा सकती है दस हज़ार दो सौ से दस हज़ार तीन सौ। एस सी कैटेगरी की cut off सत्तर हज़ार छः सौ तिहत्तर गई थी टू नाइनटीन में, इस बार जो cut off जा सकती है वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड से सिक्सटी सेवन थाउजेंड के अप्रॉक्स जा सकती है। एस टी कैटेगरी की हम बात करें, लास्ट ईयर जो cut off गई थी असम में वो eighty five thousand one hundred thirty गई थी, इस साल जाने की संभावना एट्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड से एट्टी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड फिफ्टी। अगर हम कर्नाटका की बात करें दोस्तों, कर्नाटका की जो कैट कैट cut off है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हो। If we talk about the Karnataka state then we can say for general category in 2019 the cut off was around 11,996 and in 2020 it can go around 9,000 to 900 to, uh, 9,200. We, uh, uh, like for SC category, we can say in SC category the in 2009 the cutoff was around seven seventy-one thousand nine hundred, and in this year this can this cutoff can go around 68,000 to 69,000. In ST category, uh, the cutoff was 82,750. This year this can go 79,000 to 80,200. So this can be the expected cutoff uh, as compared to last year, which I have shown you in Karnataka state. So guys, you can see in the Karnataka state last year the cutoff was around twelve thousand, and this year for general and OBC category the cutoff can go around 9,000 to 9,200. Now coming on the Kerala state guys, Kerala, if we talk about the Kerala state here, then we can say that in general category the Kerala cutoff in 2019 was 7,910 और इस साल जो cut off जा सकती है वो जा सकती है 5,800 to 5,900. For SC category the cut off in 2019 was 71,920 and in this year this can cut off can go around 67,000 to 68,000. For ST category the last year cutoff was 85,014 and in this year the cutoff can go around 81,000 to 81,300. For if we talk about the Madhya Pradesh, then we can say about the Madhya Pradesh, we can see in the screen guys, Madhya Pradesh में जनरल और ओबीसी की cut off थी 10,020 इन 2019 और अब जा सकती है 8,000 से 8,080 से 8,200 के बीच में जा सकती है। For SC category we can say last in 2019 the cut off was 59,443 और इस साल जो cut off जा सकती है 56,000 से 56,800। For ST category in 2009 cut off was 75,680 और इस ईयर जो cut off जा सकती है 72,300 से 73,100 के बीच में जा सकती है। यह है मध्य प्रदेश की expected cut off for 2019 और मैंने आपको बता दिया ये है 2020। तो आप देख सकते हो मध्य प्रदेश में जनरल और ओबीसी की जो cut off है वो टेन थाउजेंड के अप्रॉक्स थी, तो इस साल जो 8,000 से 8,200 के बीच में जा सकती है। अगर हम बात करें दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की, तो अरुणाचल प्रदेश में आप देख सकते हो कि जनरल और ओबीसी की cut off अगर हम देखें तो अरुणाचल प्रदेश में जो जनरल ओबीसी cut off थी वन मीन्स बारह हज़ार चार सौ साठ थी और इस साल जा सकती है दस हज़ार दो सौ से दस हज़ार तीन सौ। इसी प्रकार एससी कैटेगरी की बात करें, अरुणाचल प्रदेश की जो cut off थी sixty three thousand two hundred twenty से जो गई थी लास्ट ईयर 2019 में, तो इस साल जो अरुणाचल प्रदेश की कट ऑफ है वो साठ हज़ार से साठ हज़ार दो सौ के बीच में जा सकती है एससी कैटेगरी के लिए। If you talk about the ST category guys, and we can say the for ST category in 2019 the cutoff was 87,657 and in 2020 the cutoff can go around 87,000 83,010 to 83,245. अब अगर हम बात करें वेस्ट बंगाल की फ्रेंड्स, तो वेस्ट बंगाल की कट ऑफ आप स्क्रीन पे देख सकते हो। वेस्ट बंगाल की जो expected cut off है वो कितनी जाएगी तो आपके सामने स्क्रीन पे है कि वेस्ट बंगाल की जनरल ओबीसी की हम बात करें तो 2019 में कट ऑफ थी बारह हज़ार एक सौ छः, इस साल वो कट ऑफ हो सकती है दस हज़ार दो सौ, दस हज़ार तीन सौ। एस सी कैटेगरी की बात करें तो हम बोलेंगे दोस्तों कि एस सी कैटेगरी की जो वेस्ट बंगाल की जो 2019 की कट ऑफ थी वो इकहत्तर हज़ार छिहत्तर थी और इस साल जो कट ऑफ जा सकती है sixty eight thousand seven hundred to sixty nine thousand two hundred. S T category की बात करें दोस्तों हम तो वेस्ट बंगाल की एट्टी टू थाउजेंड नाइनटीन में जो कट ऑफ थी eighty seven thousand three hundred fifty four और इस साल जो वेस्ट बंगाल की कट ऑफ जा सकती है एट्टी फोर थाउजेंड एट से eighty four thousand three hundred, ये वेस्ट बंगाल की expected cut off हो सकती है। अब हम बात करें दोस्तों अंडमान एंड निकोबार की अगर कट ऑफ की बात करते हैं तो जनरल ओबीसी के अंडमान एंड निकोबार की जो कट ऑफ थी वो बारह हज़ार पाँच सौ नब्बे थी, इस बार जा सकती है दस हज़ार सौ से दस हज़ार तीन सौ। एस सी कैटेगरी की बात करते हैं तो टू थाउजेंड नाइनटीन में कट ऑफ थी सेवेंटी थाउजेंड की अप्रॉक्स थी, इस बार जो कट ऑफ जा सकती है sixty seven thousand eight hundred से sixty eight thousand four hundred की approx. For S T category if you talk about the S T category guys here, तो in Andaman and Nicobar it, in 2019 it was around 87,320. Now this, this year this can go around 83,000 to 83,400. Now talk we talk about the Uttar Pradesh here. Uttar Pradesh की अगर हम यहाँ बात करें दोस्तों तो जनरल ओबीसी कट ऑफ देखें तो उत्तर प्रदेश में 9,820 थी 2019 में, इस साल जा सकती है बहत्तर सौ से तिहत्तर सौ के बीच में। एससी कैटेगरी की बात करें उसी प्रकार उत्तर प्रदेश में कट ऑफ थी साठ हज़ार दो सौ दस, तो इस बार जा सकती है छप्पन हज़ार से छप्पन हज़ार चार सौ। इसी प्रकार एसटी कैटेगरी की बात करें 2019 में कट ऑफ थी सतहत्तर हज़ार दो सौ पचास, तो इस साल जा सकती है पचहत्तर हज़ार तीन सौ से पचहत्तर हज़ार दो दो सौ तीन सौ के अप्रॉक्स की जो कट ऑफ है वो जा सकती है उत्तर प्रदेश के लिए, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। दिल्ली की बात करें दोस्तों, दिल्ली की अगर हम कट ऑफ देखते हैं यहाँ पे तो दिल्ली की जो कट ऑफ है वो जनरल और ओबीसी की जो 2019 में कट ऑफ थी 2748 और 2000 में इस बार जा सकती है 2000। तो जिन स्टूडेंट्स के 2000 के अंदर रैंक है उन्हीं का दिल्ली में सिलेक्शन हो सकता है ए आई क्यू कोटा से, अदरवाइज दिल्ली में State Quota के बेसिस पे डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। एससी कैटेगरी में दिल्ली की जो कट ऑफ गई थी 44,610 गई थी, इस साल जो जा सकती है 42,000। और एसटी कैटेगरी की बात करें दोस्तों 2019 में जो कट ऑफ गई थी one lakh thirty eight thousand और इस साल जो कट ऑफ जा सकती है one lakh twenty six thousand one से one lakh twenty six thousand five hundred. तो आप देख सकते हो दिल्ली में एसटी कैटेगरी में जो कट ऑफ है आपके सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रही है कि वो काफ़ी कम गई थी एज़ कंपेयर टू मतलब अगर हम एससी कैटेगरी की बात करें तो दोस्तों ये थी कुछ स्टेट्स की कट ऑफ जो मैंने आपके साथ शेयर की। अगले वीडियो में बचे हुए स्टेट्स की कट ऑफ आएगी, तब तक आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं सारे स्टेट्स की कट ऑफ इस तरह से डालता रहूँगा, तो आपको लगभग सारे स्टेट्स की कट ऑफ मिलेगी। ये था मेरा कुछ स्टेट्स का एनालिसिस। अभी थोड़ी देर में जब तक दूसरा डेटा प्रिपेयर हो जाता है तो मैं आपको बचे हुए सारे स्टेट्स की कट ऑफ डाल दूंगा। थैंक यू दोस्तों, all the best for the your results and videos.